नमस्कार, मेरा नाम ज्ञानेश्वर है और आप देख रहे हैं live cities dot in. Tej Pratap Yadav के तलाक मामले की सबसे बड़ी ब्रेकिंग खबर यह है कि तेज प्रताप यादव को तलाक अभी नहीं मिल सकता है। कुछ भी कर ले, तेज प्रताप यादव को तलाक नहीं मिलेगा, क्योंकि कानून ही कुछ ऐसा है कि तेज प्रताप यादव अभी अपनी पत्नी ऐश्वर्या राय से तलाक नहीं ले सकते हैं। अभी अभी हमने इस मामले में कई कानूनविदों से बात करी, उन्होंने कहा कि तेज प्रताप यादव की अर्जी जो है वह सुनवाई के लिए सही नहीं है, कोर्ट इस पर संज्ञान नहीं लेगा। इनका कहना है, कानूनविदों का कहना है कि तलाक के मामले में नियम यह है कि एक साल के पहले, शादी के एक साल के पहले आप तलाक की अर्जी नहीं दायर कर सकते हैं। यह दूसरी बात है कि तेज प्रताप यादव ने स्पेशल सर्कमस्टेंसेस में, मतलब विशेष परिस्थिति में उन्होंने तलाक की अर्जी दायर की है। अब यह विशेष परिस्थिति क्या है, ऐश्वर्या राय ने ऐसा क्या कर दिया कि उन्हें तलाक लेने की नौबत आ गई, यह भी किसी को पता नहीं है, उनके वकील भी बोलने को तैयार नहीं है। पर कुछ भी हो, अभी तेज प्रताप यादव को तलाक नहीं मिल सकता है। कानूनविद कहते हैं कि 29 नवंबर को जब यह मामला कोर्ट में आएगा तो कोर्ट भी कहेगा यदि आप इस बात पर अड़े हैं कि तलाक लेना है तो 12 मई 2019 के बाद इस पर सुनवाई होगी, क्योंकि 12 मई 2018 को तेज प्रताप यादव की शादी हुई थी और एक साल 12 मई 2019 को पूरा होगा। तो सबसे बड़ी खबर कि तेज प्रताप यादव को अभी तलाक नहीं मिल सकता है ऐश्वर्या राय से, चाहे कारण और परिस्थिति कुछ भी हो। इस बीच आपको खबर है कि राबड़ी देवी पंचायत शुरू की है, पारिवारिक पंचायत हो रही है। आधे रास्ते से, रांची के आधे रास्ते से तेज प्रताप यादव को पटना बुलाया गया है। मीसा भारती घर पर पहुंची हैं, राबड़ी देवी हैं, ऐश्वर्या राय को बुलाया गया है। ऐश्वर्या राय के पिता चंद्रिका राय पहुंचे हैं, मां पूर्णिमा राय पहुंची हैं। तो कानून के हिसाब से अभी तेज प्रताप यादव को तलाक नहीं मिलेगा। यह इस वक्त की सबसे बड़ी ब्रेकिंग खबर है। धन्यवाद, आप देखते रहिए Live Cities dot in.